गाय जो है बहुत अच्छा जानवर है और हम लोग बहुत इसकी इज़त करते हैं सब लोगों को मैं क्या सब लोगों को भी इसकी इज़त करने चाहिए आजकल देख रहा है आपके मॉब लाइंचिंग हो रही है और और चीज़ें हो रही है ये जो लोग चार परसेंट पांच परसेंट दो परसेंट लोग ही ऐसे हैं जो ये इस तरह का माहौल बना रहा है मा के दूद में जो एक मदर होती हैं मा के दूद में जो फैक्ट और वो होते हैं कोई एक गव माता जो इसका नाम रखा गया माता वो इसी लिए रखा गया इसी का दूद भी इतना ही अच्छा होता है और बहुत फाइदे मंद होता है पूरे यूपी में एक माहौल पर बनाया जा रहा है कि मुसल्मान जो है वो सिर्फ बीफ को खाते हैं या बीफ का गोश् कि एशा नहीं है इंदु भाईयों से भी और मुसल्मान भाईयों से भी के प्लीज ऐसे काम को चितना आगे ले जा सकते हैं जरूर लेकर जाये क्योंकि इंसानियत खटम करने में बहुत कम भख लगता है लेकिन इंसानियत को कायम करने के लिए एक इंसान की जान लग जाती आपसे कुछ दिन पहले महिनों पहले एक बुलंचेयर में एक हाथसा हुआ था इस्पेक्टर की मौत भी हो गई थी बड़ा महुल खराब करने कोशिश की गई थी और वो हाथसा उस वक्त हुआ जब एक समधाय विश्वेश के इधार्मिक महाँ पर सभा चल रही थी तब महा परआ पर पोरा मामरा हुआ और तूल ठोल प्गया तीन प्ग्डाigor की काईंच होष्वेश आरओ था जोगों पर पर की वो वहफा करते हैं इस बिलऊ स्कार्था कहते हैं गउवंट आज स्वाश की गोवाल करते हैं इस पूरी मसले पर महां disparu llegó हूँ ह्능 के बाद में इसके बाद में उपने करने सामारी मॉस्लमान को और मारते ये लिया को प्यार करते हैं हुआ है एक अप 10 के साथ में जो पशले दसकों से गया ही को हीरे है और उसे इंहें पूरा होगा प्रहते हैज और यह तो झाहिं़ पांस अच्छे क्लिव ट्रेक दूर एक सक्स है और जुबेतर रह्मान सहाब और बबन मिया जो एक अपनी कोसा आप पालते हैं मदू सुधर के नाम से और तक्रिपन सो से ज्यादा महापर गाएं हैं और एक माहूल गियर्ट किया जा रहा है बबन मिया के थूट के जो मुस्ल आप키से ख्याल आया कि आपके मन में कि आपको गाएं पालने चाहिए हैं असल मेरी वालदा गायawkालती थी उसी की तरस पर क्योंकि वो मेरी वालदा थी वो गाय Q8 पालती नहीं पिछले चालिस पछा साल से और वैसे भी गायक जो एक बहुत अच्छा जानवर है और हम बीफ को खाते हैं या बीफ का गोश्ट खाते हैं ऐसा नहीं है काफी लोग ऐसे हैं मतलब कि जो गाये पालते भी हैं उसमें एक मैं जीती जाकती मिसाल हूं हमारे हैं अलहम्दुल्ला 40-50 साल से गाये पाली जाती है और हम लोग बहुत इसकी इज़त करते हैं 40-50 साल से रेगुलर आपको ये पुरा मतलब पुष्टानी काम समझ दी जी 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 क्यूंकि मेरी वालदा गाये पाल दी यह जरूर था उनके टाइम में चार और पांच और छे गाये होती थी अलहम्दुल्ला मेरे हैं 90 से सो गाये हैं आज के टाइम में बबन बाई मुझूदा वक्त में कभी डर्ण लगा कि नहीं गाये का जैसे जिस तरह से हववा बनाए जाता है एक गलत मैसिज दिया जाता है कभी जहन माया कि नहीं मैंने क्या कर लिए मुझे गाये निपाली चाहिती कभी मेरे साथ भी कुछ हाथसा हो जाए देखिए इस तरह का खेर हम लोगों के हैं लागा शुक्र है माहौल ऐसा नहीं है लेकिन वक्त का कुछ पता भी नहीं है कि कब आजकल देख रहे हैं आपके मॉब लांचिंग हो रही है और और चीज़ें हो रही है मुसल्मानों को टार्गेट बनाया जा रहा है लेकिन अलम्दुल्ला हम तरह हमारे हां इस तरह का माहौल नहीं है और सब लोग इलाके के जानते हैं कि हाँ इनके हाँ पिछले 40-50 साल तर गाये पाली जाती है तो सब कैसे मेनेज करते हैं या फिर आपने से ही नहीं मैं इंडिविजनल करता हूं इसे और एक यह हम लोग इसकी इज़त करते हैं एक भावना के उससे करते हैं हम लोग के गाये जो है बहुत अच्छा जानवर है सब लोग को सब लोगों को मैं क्या सब लोगों को भी इसकी इज़त करनी चाहिए और हम लोग तो इस को मतलब और मैं तो चाहता हूँ कि इसे आगे बढ़ाए जाए और और लोगों से भी मैं कहता हूँ कि आप लोग भी गाये पालें अच्छा दिली प्रदेश प्रभारी भी आपके मनुस्ति वारे सांसर वो भी आपके पास है इसके बाद सुशिल कुमार आए राज मुराद आए सलीम जैदी आए बहुत तमाम सेल्ब्री आपके यहाँ पर आपकी जो बोशाल है वो देखने के लिए आए तो क्या मैसेज गय नहीं 아닌 बतलब यह जो लोग चार परसेंट 5 परसेंट 2 परसेंट लोग यह ऐसे हैं जो यहाँ इस तरहांगा माहो बना रहा है नाइन इइट 5 परसेंट लोग आज भी बहुत रह फारवजा हैं हम लोगों के को आते हैं वो हमारे तोहारों में शरीक होते हैं हम लोग उनके तोहारों में शरीक होते हैं तो हमारे हैं कि यह बहुत अच्छा जो पच्छ में उत्तर पिड़्देश है माहॉल घंगा जमनी तैजीब है हम लोगों की उसको काइम रखने के लिए भी हम लोग यह काम कर रहे हैं पुलिस प्रस्राइशन कभी बहुत अच्छा रूल आउट में एक इस्पेक्टर पे शहीड होगी उस वक्त थोड़ा सा माहूल आपको लगा के अपनी कोशालब को लेके कोई दंगाई ना आ जाए है हमारी कोशालब पर कि मुस्लमान क्यों बाएं पाल गाए हां कभी-कभी कि खयाल तो आता है कभी-कभी लेकिन अल्ला का शुक्र है इस तरह का हमारे है अभी वो नहीं है क्योंकर मेरे हैं अफिसर्स लोग बी आते हैं मेरे एक डीजी है अलोग शर्मा वह आ चुके हैं सियो सियाना भी आते हैं डीम कुषएर पाएं कि मालूमाद है क्या मैसेज ज आदे करता हूं और करने भी चाहिए क्योंकि देखिए इसका दूद बहुत अच्छा होता है मैं तो समझता हूं कि जितना मा के दूद में जो एक मदर होती है मा के दूद में जो फैक्ट और वो होते हैं वही एक गाओ माता जो इसका नाम रखा गया माता वो इसलिए रखा ग करता हूँ और मुझे तो बड़ी मुझे तो बहुत खुशी होती है और और भी लोग काफी खुश होते हैं ऐसा नहीं तो अब कैसा माहूल है मला आप क्या चाहते हो आगे प्लानिंग क्या है आपके अपनी कोशा लोगे लेके बस मेरा तो मकसद यह है कि समाज में एक में उसको खत्म करने कोशिश कि जी बिल्कुल बिल्कुल मश्यूर और मारूफ आरजे रेडियो जोकी हमाई साथ में जो अक्सर आपने सुना होगा मुर्गा बनाते रहते हैं प्रैंक करते रहते हैं और क्या कहना इस तमाम मुद्धे पर आरजे नवीन हमाई साथ में जरु अखलाब कियो आपस मुद्धे कहा करने चुछी है सबसे पहले तो मुझे अफसोस होता है कि यह मुद्धे क्यों निकलते है मतलब मुझे बहुत कुम है मतलब अनफॉचिनेटली के हम यह डिसकर्स भी क्यों करते हैं कि मौप लिंचिंग हो रही है यह कभी को होता न मैं जब से उनसे वाकिफ हूँ जब मैं मिलता था तो पहले सही जब गौशाला नहीं थी तो एक जो हुमानिटी इनसानों के लिए एक सौट कॉर्नल जिस गाउन से वो हैं मैं चुट्टियों पर अखसर उस गाउन चला जाता था तो जब ही से मुझे अंदाजा होता था थ क्वार रखे कि दी कुछ उनका फाइदा नहीं हो था लेकिन उसके बापजूद वगौका करते रहे जब गौशालै नहीए ति मिझती बात बता रहा हो मैं पर पूरी एक उता dif इस तरह पर अलमाशालड़ ने उनको अको एक दरुए पिछा दिया उसके बापजूद इतना डाउन टूर्थ इंसान होना ये बहुत बहुत मुश्किल होता है आजकल, मैं खुद अपनी बात करता हूँ, मुझे भी कभी कभी लगता है कि मैं अगर यहां पर आ गया है जो लोग मिल रहे हैं, तो कभी कभी ऐसा लगता है अवे नवीत तुने जूस कर दिया, लेकिन बब जीजों के लिए हमें बदनाम किया जाता था या फिर हम कुसूरवार ठहरा जाते थे, बबन भाई ने उसी को पलटके एक चेहरात मुसल्मान का दिखाया, एक अच्छे इंसान का दिखाया रादर, कि हम ये काम करते हैं और करते आये थे, आपता है ये पॉलिटिकल कुछ वजूहात होती हैं जिसकी वज़ा से कुछ ऐसी इशूस बन जाते हैं, लेकिन शुरू दिन से, जब से मैं देख रहा हूं, सिर्फ गौशालग की बात नहीं, इंसानों की बात कि कोई अगर परिशान है, तो परिशान है तो परिशान है, क्यूंकि हिंदू के भी पेट में इतना ही दर्द होता है, जिसको भूब की तकलीफ होती है, और मुसल्मान की भी बराबरी है, सवल्लत अला के अभगान के बनाए में, तो इस चीज़ को तो मैं भी सपोर्ट करता हूं, जो वो काम कर रहे हैं, मैं सिर्फ बोलता हूं, मैं रेडियो पर या टीवी पर सिर्फ पोलता, असल काम बंबन भाई जैसे लोग कर रहे हैं, कि ग्राउन लेविल पर जाकर लोगों को पहचाना, ये भी बहुत जरूरी है, कि किसकी मदद करें, और कौन मुस्तहिक है, उन लोगों को पहचानना, उन लोगों तक पहुचना, और वो पहुच रहे हैं, और उनको देखा देखी, लोग आगे बढ़ देए, और मैं कोशिश करूँगा हमारी हिंदू भाईयों से भी, और मुसल्मा हिंदू भाईयों से भी, कि प्लीज ऐसे काम को जितना आगे ले जा सकते हैं, जरूर लेके जाए, क्योंकि इनसानियत खत्म करने में बहुत कम बख्त लग हर इंसान की हिंदू मुसल्मान, कि आप एक एक एक्जाम्पल ऐसे सेट करें, कि हम एक थे, एक रहेंगे इंशाला, और ऐसे कभी बात नहीं होगी, क्योंकि अब जाहिर है, हर इलाखे में तो हम बबबन भाईयों से इंसान नहीं लगा सकते हैं, एक ही बनाएं, लेकि आप हैं, बबन भाईयों से शाहिए, तो आप भी करिए ऐसे काम को जितना हो सकता है, इंसानियत को बचाएं, बचाएं, जो हिंद मुसलिम वाली जो बिवाद चल आए उसको खतम कीजिए, और अगर आपको हमारी विडियो अच्छी लगत है, शेयर कीजिए, बहुत बहुत बह झाल